आज हम राजस्थान के नागौर जिले में प्रसिद्ध चाइना क्ले औद्योगिक नगरी के रूप में अपनी पहचान बनाने वाले इंदावड़ गांव के बारे में बात करने जा रहे हैं। इस गांव की स्थापना 1530 ई में इंदोजी कुम्हार के हाथों से की गई। धीरे धीरे इस गांव में 36 कौम के लोग बाहर से आकर इस गांव में अपना निवास स्थान बनाया। शुरू में इस गांव के लोग अपनी मुख्य आजीविका के रूप में भेड़ पालन का कार्य किया। उसके बाद खेतीबाड़ी को अपनी आजीविका का मुख्य साधन बनाया। वर्ष 2001 के बाद इस गांव में चाइना क्ले के रूप में खनिज पदार्थ की खोजबीन के साथ ही यह गांव औद्योगिक चाइना क्ले के रूप में अपनी पहचान बनाने लगा। आज चाइना क्ले उद्योग के रूप में यह गांव हिंदुस्तान के साथ साथ विदेशों तक अपनी पहचान बनाई है। धीरे धीरे यह गांव शिक्षा के क्षेत्र में भी अपनी पहचान बनाने लगा। अभी वर्तमान समय में इस गांव में CBSE board English medium school सहित तीन सीनियर सेकेंडरी स्कूल कार्यरत है, जिनमें आसपास के गांवों से विद्यार्थी विद्या अर्जन करने आते हैं। वर्ष 2020 में गांव के युवाओं ने अपने गांव में कुछ अलग करने की सोची, जिससे गांव में शिक्षा का माहौल बन सके, गांव के बच्चों के लिए शहर जैसी पढ़ने की सुविधा मिल सके। इन सपनों को साकार करते हुए गांव के कुछ शिक्षित व जागरूक युवाओं ने सितंबर 2020 में सोच बदलो गांव बदलो टीम की स्थापना कर डाली। इस टीम का पहला मुख्य कार्य गांव में सार्वजनिक लाइब्रेरी का निर्माण व संचालन को लेकर किया गया। इसके साथ ही यह टीम लाइब्रेरी से निकलने वाले प्रतिभाशाली युवा साथी एवं गांव से सरकारी सेवा प्राप्त करने वाले युवाओं का समय समय पर स्वागत एवं अभिनंदन समारोह का आयोजन भी करती है, ताकि दूसरे बच्चे भी उनसे अभिप्रेरणा ले सके। इसके अलावा गांव में सार्वजनिक जगहों पर पेड़ पौधे लगाना, गौशाला में गायों के लिए छत पंखे लगवाने जैसे अनेक सामाजिक धार्मिक कार्य भी कर रही हैं। गांव के युवाओं की छोटी सी कोशिश आज पूरे राजस्थान के लिए एक मिसाल बन चुकी है। समय के साथ ढलना इंदावड़ गांव से बेहतर आपको कहीं नहीं मिलेगा। इंदावड़ गांव की एकता एवं अनुशासन आज भी दूसरे गांवों में अभिप्रेरणा के रूप में मानने लगे हैं। युवाओं में बढ़ते नशे के प्रचलन को देखते हुए गांव के बुजुर्गों ने आज से 10 साल पहले इसी गांव ने एक बड़ा फैसला लिया था। गांव की सीमा के अंदर कोई भी मदिरा की दुकान नहीं लगाई जाएगी। बेखूबी पूरे गांव ने इस ऐतिहासिक फैसले का स्वागत किया। शादी विवाह के दौरान आज भी इस गांव में डीजे पर पूरी तरह प्रतिबंध है। सोच बदलो गांव बदलो टीम के कई ऐसे और भी कार्य हैं जो अभी क्रियान्वित है।
इस टीम की स्थापना के पीछे मुख्य उद्देश्य गांव में शिक्षा के साथ साथ पर्यावरण संरक्षण एवं समाज कल्याण जैसे अनेक सामाजिक कार्य भी कर रही है।